हेलो एवरीवन, आज मैं आपके साथ समर स्पेशल डिजर्ट की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, जो कि हम सेवई और कस्टर्ड से बनाएँगे। तो आइए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। इसके लिए गैस के ऊपर एक बर्तन रखेंगे, इसमें एक छोटा चम्मच देसी घी ऐड करेंगे। अब इसमें तीन चम्मच के जितना सेवई ऐड करेंगे और इसे लो फ्लेम पे गोल्डन होने तक कुक कर लेंगे। सेवई अच्छी तरीके से गोल्डन हो गया है। अब इसमें आधा लीटर के जितना दूध ऐड कर देंगे। मैंने फुल क्रीम दूध का इस्तेमाल किया है। अब इसे अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। थोड़े से दूध को मैंने अलग निकाल कर रख लिया है। इसमें एक चम्मच कस्टर्ड पाउडर ऐड करेंगे। ये वैनिला कस्टर्ड पाउडर है। अब इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। इधर दूध में भी अच्छी तरीके से उबाल आने लगा है। अब इसमें बारीक कटे हुए ड्राई फ्रूट ऐड करेंगे। मैंने काजू, बादाम और पिस्ता का इस्तेमाल किया है। अब इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें एक चम्मच डेसिकेटेड कोकोनट ऐड करेंगे। इसे भी अच्छे से मिक्स करेंगे। गैस की फ्लेम को मीडियम पर ही रखेंगे। अब इसमें इलायची का पाउडर ऐड करेंगे। अब जो कस्टर्ड वाला जो दूध तैयार किया था, उसे इसके अंदर ऐड करेंगे और इसे अच्छी तरीके से चलाएँगे। अब इसे लगातार चलाते हुए पाँच मिनट के लिए और कुक कर लेंगे। गैस की फ्लेम को लो पर रखेंगे। अब इसमें आधा कप के जितना चीनी ऐड कर देंगे। चीनी या देसी खांड आप जो भी इस्तेमाल करते हैं उसे ऐड कर दें। अब इसे अच्छी तरीके से मिक्स करके दो मिनट के लिए बस इसे और कुक कर लेंगे। ये डिज़र्ट पंद्रह मिनट में ही बनकर तैयार हो जाता है और ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। आप इसे ठंडा ठंडा सर्व करें समर के टाइम पे। गैस की फ्लेम को बंद करके मैंने इसमें ड्राई टूटी फ्रूटी ऐड किया है और इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है। अब इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। जब ये रूम टेम्परेचर पे आ जाएगा तो इसे दो घंटे के लिए फ्रीज में ठंडा कर लेंगे। सिवई की खीर अच्छी तरीके से ठंडी हो गई है। अब इसे सर्व करेंगे। आप चाहें तो इसे गर्म भी खा सकते हैं, लेकिन गर्मियों के टाइम पे ये ठंडी ठंडी खाने में बहुत अच्छी लगती है। अब इसे ड्राई फ्रूट से गार्निश कर लेंगे। मैंने इस पर थोड़े से रोज़ पेटल भी डाले हैं। हमारी सेवई की खीर बिल्कुल तैयार है। Thank you for watching.